तो गाइज वेलकम तो मैं यूटूब चैनल अंस्टेवल वरूस और वारांसी फूर टूर के इस एपिसोड में मैं आपको लाया हूँ बनारत के वन ओप दा ओल्डेस्ट बेकरी में जिसका नाम है न्यू ब्रेड ओफ लाइफ बेकरी दोस्तों ये बेकरी करीब 25 साल पुरा आती है और क्यों फॉरेंट ट्यूरिस्टी से इतना जैदा पसंद करते हैं ये सारी चीजे में बताऊंगा आपको इस अंदर जैसे ही हमने इंट्री किया हमें दिखने लगे बहुत सारे अलग-अलग वेराइटी के केक्स, पाइज, कुकीज, एंड डेजर्ट अगर इसके एंबियंस पे नजर डालने तो बिल्कुल एक नॉस्टल्जिया वाली वाइब आती है, एक एक्क्वेरियम रखा हुआ है, बिल्कुल फुराना स्ट्रक्चर, कुछ पेंटिंग से लगी हैं वाल पे, वो भी बिल्कुल सिंपल सी हैं और सटल है, पर लैंप्स अच्छे मेनू मिल गया है मुझे, आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ एक बार पूरा, बेकरी आइटम्स, सारी चीजे, तो गाईस सबसे पहले जो मैंने यहाँ पर ओर्डर किया है, वह है ब्राउनी विद आइसक्रीम, जो की मेरे फेवरेट डेजर्ट है, अभी मैं बैटा हू और बाकी कुछ देजर्ट भी हम ट्राई करेंगे, जो की मैं भी आपको दिखाऊंगा इस, इसका कॉस्ट जो है वो 150 रुपीज है, कॉंटिटी थोड़ी कम लग रही है कॉस्ट कहीं साब से, अभी टेस्ट करके बताते हैं कि कैसा है आप सबको, टेस्ट अच्छा लगा ब्राउनी थोड़ी और गर्म होती तो मज़ा आजाता, तो मैं ये जरूर रिकमेंड करूंगा आपको, इसके बाद हमने मंगवाया है एपल पाई विथ आइसक्रीम, एड़ चॉकलेट चीज केक विथ आइसक्रीम, ये दो ऐसी चीजे हैं जो बनारस में दो या तीन जाग नहीं मिलेंगी आपको, इसपेसली एपल पाई जो की बहुत ही ज़्यादा फेमस है अमरीका में, एपल पाई के अंदर एपल की स्टाफिंग होती है, और एग वगरा मिला के बनता है ये, और चीज केक तो आप नाम से ही गेस कर सकते हैं, इन दोनों की कॉस्ट भी हमें कैसा है? बहुत मुलायाम है, बहुत क्रशी लगा है कैसा लग रहे है बताओ, बढ़ी है बनिया है मस्तेक से पलपाई बढ़ी है चोकलेट, चीज केक से अहां, हम उससे बढ़ी है गाइज इस बेकरी की सबसे बड़ी खास बात यह है कि यहाँ पर सारी चीजे हैंड मेड मिलती हैं चाहे केक हो चाहे कुकी हो चाहे ब्राउन क्योंकि जब यह बेकरी स्टार्ट हुई थी तब ऐसे मसीने नहीं होती थी केक वगेरा बनाने के लिए 1997 में स्टार्ट हुआ था यह इन्होंने बताया और उसके बाद से इन्होंने वही सिस्टम अभी तक कंटीनिव रखा यहाँ पर हैंड मेडी सारी चीजे मिलती हैं तो गाइस इस बेकरी में फॉरेंट टूरिस्ट इतना ज़्यादे इसलिए आते हैं क्योंकि इनके मेन्यू मे कुछ ऐसी चीजे हैं जो आपको बनारस में सिर्फ दो या तीन जगह पे ही मिल पाएंगे इन्होंने बताया कि ताज और रेडिसन जैसे बड़े होटल्स में मिल पाएंगे तो आप भी अगर थोड़े कम प्राइस में ऐसे डेजर्ट स्ट्राइ करना चाहते हैं तो यहाँ और एंड में मैंने ले लिया है एग नूडल थाकि हमारा पेट भी थोड़ा बर जाए अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें